जय हिंद दोस्तों। तो आज हम देखने वाले हैं एक चैप्टर के बारे में जिसका नाम है, अरे लाइट आ गई भाई, ओए जनरेटर चालू करिए। हाँ तो जी हाँ दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं एक ऐसे चैप्टर के बारे में जिसका नाम है लाइट, जो कि जिसका एग्जिस्टेंस हमारे लाइफ में हर रोज़, हर समय, हर कहीं पे भी, हर जगह जगह पे है लाइट। ये है चैप्टर हमारे, ये क्लास एट्थ में भी है, हाई स्कूल में भी है, तो ये आपको कंबाइन करके पढ़ाऊँगा तो एकदम अच्छे से हो जाएगा। तो दोस्तों लाइट, लाइट होता क्या है? लाइट को अगर हम डिफाइन करना चाहें तो ये जो हमें सतरंगी दुनिया दिख रही है, रंग बिरंगे लोग दिख रहे हैं, रंग बिरंगे फूलें, हम लोग दिख रहे हैं, तरह तरह के घर, घड़ी, बहुत सारी चीज़ें, ये सो जितने भी चीज़ें हमें दिख रही हैं उन सभी का कारण, दिखने का कारण है लाइट। अब वो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा अगर उससे लाइट, मतलब उससे लाइट रिफ्लेक्ट होकर हमारे आंखों तक नहीं आएगी तो वो ऑब्जेक्ट ही नहीं एग्जिस्ट होगा। वैसे बेसिकली ऑब्जेक्ट किसे कहा जाता है? ऑब्जेक्ट उसे ही कहा जाता है जिससे या तो लाइट इमिट होती हो या तो लाइट उससे रिफ्लेक्ट होकर हमारे आंखों तक आती हो, जिसके द्वारा हम देख पाएँ। मतलब जिन भी चीज़ों को हम देख सकते हैं उसे हम ऑब्जेक्ट बोल सकते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं लाइट क्या होता है। तो light is a form of energy. क्या होता है? एक फॉर्म होता है एनर्जी का, फॉर्म ऑफ एनर्जी। बेसिकली आपने सुना होगा light energy, sound energy and बहुत सारे एनर्जी आपने सुना होगा। तो उसी तरह लाइट भी एक क्या है, एनर्जी का फॉर्म है। तो एनर्जी का फॉर्म है तो एनर्जी किसी भी कार्य को करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये क्या करता है भाई साहब? तो ये करता है, प्रोड्यूस करता है सेंसेशन ऑफ विजन। क्या प्रोड्यूस करता है? Sensation of vision. विजन मतलब देखने के लिए, हमारे देखने में सहायक होता है। ऐसा लाइट का फॉर्म जो हमारे देखने में सहायक हो उसे हम लाइट कहते हैं। ठीक है, which produce sensation of vision, sensation of vision. ठीक है, ये हम हमारे देखने में मदद करता है। अब दोस्तों जो आप देख रहे होंगे कि इतने सारी दुनिया जो हमें दिख रही है, ये सभी हमें लाइट के वजह से ही दिख रही है। तो लाइट को हम बेसिकली अगर डिफाइन करना चाहें तो लाइट कितने प्रकार में हम डिफाइन कर सकते हैं? तो लाइट को हम इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं कि ऐसे ऑब्जेक्ट्स, ऐसे उनके सोर्स के द्वारा डिफाइन कर सकते हैं कि ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो अपनी खुद की लाइट एमिट करते हो, या तो ऐसे ऑब्जेक्ट जो दिख तो रहे हों बस हाँ रिफ्लेक्ट होके आ रहे हो किसी भी लाइट से। तो इसी तरह से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं सोर्स ऑफ लाइट को। What is source of light? Source of light ये हमारा टॉपिक आ गया है अगला। तो सोर्स ऑफ लाइट होता क्या है? सोर्स ऑफ लाइट ऐसा कि जहाँ से लाइट आता हो या जहाँ के द्वारा लाइट रिफ्लेक्ट होता हो, जिससे हमें दिख रहा हो। तो आइए हम देखते हैं source of light. Source of light को हम टू कैटेगरीज में डिफाइन कर सकते हैं। एक क्या होता है, लुमिनस एंड सेकंड, ये first and second non luminous, non लुमिनस। तो luminous objects and non luminous object. Source of light object ही होगा कोई, तो source of light luminous, luminous means ऐसा ऑब्जेक्ट जहाँ से लाइट कहाँ क्या करता हो, इमिट करता हो। ऐसा ऑब्जेक्ट जहाँ से लाइट इमिट करता हो उसे लुमिनस ऑब्जेक्ट बोलेंगे। एंड ऐसा ऑब्जेक्ट जहाँ से लाइट तो खुद की उसकी लाइट ना हो, लेकिन लाइट किसी दूसरे के लुमिनस ऑब्जेक्ट के लाइट से रिफ्लेक्ट होकर वो हमारे आंखों तक आए, ऐसे को नॉन लुमिनस। मतलब इसको डिफाइन कर सकते हैं कि non luminous are those object which does not emit their own light. Okay, तो we can define how to define luminous object. Luminous object are those object which emit their own life, light, जो अपनी खुद की लाइट इमिट करते हो उन्हें, इमिट मतलब निकालना, निकालते हो खुद की लाइट उन्हें लुमिनस, जो, जो नहीं निकाल पाते हैं, जो लुमिनस ऑब्जेक्ट पे डिपेंड रहते हैं अपने, मतलब उस पर रिफ्लेक्ट होकर हमारे आंखों तक, तब हम उसको देख पाते हैं, तो उसको हम नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट बोलेंगे। ठीक है, तो इसी तरह से हम डिफाइन कर दिए हैं कि लुमिनस ऑब्जेक्ट और नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट। और अब देखते हैं लाइट के बारे में basic term, basic term light के बारे में बेसिक टर्म। तो बेसिक टर्म क्या हो सकता है लाइट के बारे में? लाइट बहुत तरह के मतलब चीज़ों को शो करता है। तो लाइट शो करता है तीन तरह के चीज़ों को। अगर लाइट किसी भी त-, मतलब किसी भी जरिए से आ रहा है तो लाइट तीन चीज़ को शो कर सकता है। क्या क्या शो कर सकता है? पहला रिफ्लेक्शन, पहला क्या होगा रिफ्लेक्शन, दूसरा रिफ्रैक्शन और तीसरा एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन। ठीक है, तीन तरह, तीन तरह के प्रक्रिया को लाइट शो करता है। अगर वो किसी भी ऑब्जेक्ट से आता है, या तो ये शो करता, कर सकता है, या तो ये, या तो ये शो कर सकता है, या तो किन्हीं में से दो शो करते हैं, या तो तीनों भी कहीं ना कहीं शो कर भी जाते हैं। और इस और बेसिक टर्म क्या हो सकता है? और बेसिक टर्म ये हो सकता है कि लाइट का जो नेचर है ये भी इस बेसिक टर्म हो सकता है। What is the nature of light, light का नेचर कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं? तो यहाँ पे हम देखते हैं नेचर ऑफ लाइट, क्या नेचर ऑफ लाइट। तो लाइट का जो नेचर होता है वो डुअल नेचर होता है। डुअल नेचर मतलब दो तरह के ये नेचर को शो करता है। अब दो तरह के नेचर को कौन-कौन से दो तरह के नेचर को शो करता है, आइए देखते हैं। तो पहले जान लेते हैं जी, ये जो नेचर ऑफ लाइट है ना, ये डुअल नेचर है। ये कौन सा नेचर है? Dual nature. तो इस डुअल नेचर को दिया किसने था भाई साहब? तो इसको दिया था डी ब्रॉगली नामक साइंटिस्ट ने। कौन से साइंटिस्ट ने? De Broglie.
Broglie, de Broglie नामक साइंटिस्ट ने इसको दिया था कि ये लाइट डुअल नेचर का होता है। अब डुअल नेचर में कौन कौन से नेचर आएंगे, तो पहला आएगा वेव नेचर। कौन सा nature? Wave nature. Wave nature आएगा डुअल नेचर में। And second particle nature. Dual मतलब दो नेचर, दो नेचर, एक पहला वेव नेचर और दूसरा पार्टिकल नेचर, पार्टिकल नेचर। तो वेव नेचर को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? तो वेव नेचर में एक प्रक्रिया आपने सुना होगा, एक घटना आपने सुना होगा डिफ्रैक्शन नामक। तो देखते हैं डिफ्रैक्शन, ये शब्द आया है डिफ्रैक्शन। तो डिफ्रैक्शन क्या होता है? तो डिफ्रैक्शन ऐसे मान लीजिए कोई छोटे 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 पार्ट हैं और ये सोर्स है हमारा, ये सोर्स है, यहाँ से लाइट आ रही है ऐसे ऐसे, और फिर ये हमारा वेव मतलब चल रहा है, और फिर ये अगर देखिए वेव लेंथ को आप डिफाइन कर सकते हैं, वेव लेंथ, ठीक है, ऐसे हमारा ग्राफ बनता है, तो ऐसे ऐसे, ठीक है, तो ऐसे रहता है। तो एक क्रस्ट एंड एक ट्रक के बीच के डिस्टेंस को ही हम लोग क्या बोलते हैं, एक इसको हम क्रस्ट बोलते हैं और इसको हम क्रस्ट बोलते हैं, इसको हम ट्रक बोलते हैं, इसको क्रस्ट इसको ट्रक। तो इनके बीच की जो डिस्टेंस बन रही है उसी डिस्टेंस को हम लोग वेव लेंथ बोलते हैं, ठीक है। अगर, अगर लाइट की वेव लेंथ, अगर लाइट की वेव लेंथ इन पार्टिकल्स के से ज़्यादा होती हैं, लाइट की वेवलेंथ इन पार्टिकल के साइज से, ये छोटे छोटे पार्टिकल हैं, बहुत ही मिनी पार्टिकल होते हैं, इनके साइज से लाइट की वेवलेंथ ज़्यादा होती है, तो डिफ्रैक्शन नामक घटना घटता है। डिफ्रैक्शन घटना होता क्या है? तो डिफ्रैक्शन मतलब ये मान लीजिए ये लाइट आ रहा था, इससे टकराया, फिर थोड़ा सा बेंड हो जाएगा, फिर ऐसे आएगा, फिर यहाँ कोई पार्ट रहेगा तो ऐसे ऐसे, तो इस तरह से ये हमारा वेव नेचर शो कर रहा है, ठीक है, ये वेव नेचर शो कर रहा है। तो इस वेव नेचर को किसने दिया था? तो इसको क्रिस्टियन, क्रिस्टियन ह्यूंगस नामक साइंटिस्ट ने दिया था। ह्यूंगस नामक, स्पेलिंग देख लीजिएगा, क्रिस्टियन ह्यूंगस नामक साइंटिस्ट ने दिया था। अब पार्टिकल नेचर क्या आता है भाई साहब? पार्टिकल नेचर को हम एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। पार्टिकल नेचर को हम एग्जाम्पल के द्वारा समझ सकते हैं कि आप मान लीजिए एक कमरे में हैं और फिर कमरे में, कमरे का लाइट ऑफ कर दीजिए, क-, क-, और कमरे में ये मान लीजिए मोमबत्ती है, ठीक है, कैंडल है, इस कैंडल को आप, नहीं सॉरी एग्जाम्पल गलत हो गया, जैसे मान लीजिए कहीं लाइट आ रहा है, लाइट का किसी भी सोर्स से आ रहा है और ये ऐसे रखा है, अब यहाँ पे देखिए इसकी परछाई बन रही होगी, तो इसकी परछाई कहीं ना कहीं तो बनेगी। तो पार्टिकल नेचर यही शो कर रहा है कि अगर लाइट किसी पार्टिकल का बना हो, पार्टिकल का आ रहा तभी तो आता, मतलब तभी तो इसका शैडो हमें नजर आता है। समझने की कोशिश करिए कि लाइट जब ये है, लाइट आ रहा है, तो ये कोई भी अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इससे ये टकरा कर शैडो थोड़ी ना बनाता, ठीक है। अगर लाइट में पार्टिकल्स ही ना होते तो ये शैडो नहीं बनाता, लाइट आर पार हो जाता, ठीक है। तो इसी तरह से पार्टिकल नेचर हमारा शो हो रहा है। पार्टिकल नेचर किसके द्वारा दिया गया था? हमारे महान साइंटिस्ट किसके द्वारा? एल्बर्ट आइंस्टीन, एल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा दिया गया था।
कितने सन में दिया गया था? शायद 1922, 1922 में दिया गया था, कंफर्म हूँ। ये पार्टिकल नेचर को दिया गया था अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा, जिसके लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे कि पार्टिकल नेचर किसके द्वारा दिया गया था? अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा। कब दिया गया था? 1922 में दिया गया था। तो ये डिफ्रैक्शन समझ में आया कि जब पार्टिकल्स की साइज, पार्टिकल्स की साइज लाइट के वेवलेंथ के साइज से छोटी होती है तब डिफ्रैक्शन नामक घटना घटित होता है, और जिसमें ये वेव नेचर शो करता है। ये एक एग्जाम्पल के तौर पर आ सकता है कि वेव नेचर में क्या आ सकता है, वेव नेचर के एग्जाम्पल में डिफ्रैक्शन आ सकता है। पार्टिकल नेचर के एग्जाम्पल में क्या आ सकता है कि कैंडल को हम ले लिए, कैंडल का हमारा जो शेडो दिख रहा है ये पार्टिकल का बना है, तभी तो इसके आर पार नहीं जा रहा है, तभी तो ये रुक जा रहा है, इसीलिए शेडो बना रहा है। तो ये हमारा पार्टिकल नेचर में शो हो गया है। और फिर कुछ देखते हैं, और लाइट जब वेव का बना है तो वेव भी कई तरह के होते हैं। वेव दो तरह के होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एंड एक होता है क्या होता है ट्रांसवर्सल, शायद है ट्रांसवर्सल लेटीट्यूड। इसके दो पार्ट हैं, सॉरी ये देखिए, ये इसका जो वेव होता है, वेव दो तरह के होते हैं। एक कौन सा वेव होता है, electromagnetic wave, electromagnetic wave and दूसरा होता है, दूसरा मैं अभी भूल रहा हूँ, दूसरा कौन सा, हाँ तो याद आ गया, एक होता है मैकेनिकल वेव एंड होता है एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यहाँ पे लिखा है, तो ये है मैकेनिकल वेव। ये मैकेनिकल वेव थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, मैकेनिकल वेव भूल जाता हूँ कभी-कभी। तो ये मैकेनिकल वेव जो होता है, मैकेनिकल वेव को एक मीडियम की ज़रूरत होती है ट्रैवल करने के लिए। देखिए, तो मीडियम की ज़रूरत होती है, तो मीडियम को हम क्या ले सकते हैं कि जैसे मीडियम ले सकते हैं कि ये हमारा एयर मीडियम हो गया है, और वैक्यूम जो है, वैक्यूम में मीडियम को नहीं रखेंगे, ठीक है। तो वैक्यूम में खाली एयर होता है तो वहाँ पे कोई मीडियम ही नहीं बनता। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ऐसा वेव होता है जो कि मीडियम में तो चलता ही चलता है, लेकिन ये साथ साथ जहाँ एयर की भी कोई मतलब मीडियम भी ना हो वहाँ पे भी ये ट्रेवल करता है, ठीक है। मान लीजिए अगर सोचिए कि, अ, हम स्पेस में हैं और स्पेस में तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि लाइट ट्रैवल हो रहा है कि नहीं हो रहा, क्योंकि वहाँ पे एयर भी नहीं रहेगा, कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं रहेगा जिससे लाइट टकरा के हमारे आँखों तक आए, तो वहाँ पे हमें डार्कनेस ही डार्कनेस दिखाई देगा, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिसको ट्रैवल करने के लिए मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है, मैकेनिकल वेव जिसको ट्रैवल करने के लिए एक मीडियम की ज़रूरत होती है। मैकेनिकल वेव को हम दो तरह से डिफाइन कर सकते हैं। मैकेनिकल वेव को हम दो तरह से, मतलब दो तरह होते हैं इसके, एक होता है लॉन्गिट्यूडनल वेव, लॉन्गिट्यूडनल नल एंड एक होता है ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्सल, ठीक है। तो ये हमारा लाइट कौन सा वेव है, सवाल ये बनता है ना। तो लाइट हमारा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। लाइट को मीडियम में भी तो ये ट्रेवल कर सकता है। देखिए ये एयर है तो एयर में तो लाइट आ ही रहा है, यहाँ से आपको दिख ही रहा होगा। And mechanical wave, mechanical wave तो सॉरी ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है हमारा लाइट। और जो हमारा साउंड है, साउंड भी तो ट्रेवल करता है वेव के फॉर्म में, तो साउंड हमारा लॉन्गिट्यूडनल वेव है एंड लाइट हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ये याद रखिए, ठीक है। तो ये हमारा ये नेचर भी हो गया, ये भी ख़त्म हो गया। अब हम इसको मतलब कैसे डिफाइन कर सकते हैं कुछ और टर्म के साथ भी। और फिर एक टर्म ये बनता है कि लाइट ट्रैवल किस फॉर्म में करता है, तो लाइट ट्रैवल करता है स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में, तो ठीक है। ये एक इनविजिबल इनविजिबल एनर्जी भी होता है, जिसको हमें, ये तो हमें खुद तो दिखाई नहीं देता है ये, लेकिन मदद करता है हमें दूसरे ऑब्जेक्ट्स को देखने में। इस ऑब्जेक्ट को हम क्यों देख पा रहे हैं? इस ऑब्जेक्ट को हम इसलिए देख पा रहे हैं क्योंकि कहीं बाहरी सोर्स की वजह से लाइट इस पे आ रही है, देन इस पे रिफ्लेक्ट होके लाइट, ये रिफ्लेक्शन की प्रक्रिया इस पे होके तब ये हमारे आँखों तक आ रही है, तो इसीलिए ये ऑब्जेक्ट हमें दिखाई दे रहा है। तो लाइट खुद तो नहीं दिखता, लेकिन ये रिस्पॉन्सिबल होता है दूसरे ऑब्जेक्ट को हमें देखने के लिए, ठीक है, हमें दिखाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब फिर ये हो गया। अब लाइट ट्रैवल किस फॉर्म में करता है सर? तो लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है। बेसिक सी बात है कि लाइट कौन से लाइन में ट्रेवल करेगा, स्ट्रेट लाइन में। अब एग्जाम्पल देखिए, अच्छा अभी इसको लिख देता हूँ तब बताता हूँ example. Straight line, straight line में ट्रेवल करता है। अब एग्जाम्पल कैसे हम दे सकते हैं, तो पुराना वाला एग्जाम्पल छोड़ देते हैं, पुराना वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं, चलिए कोई बात नहीं। ये हमारा है मार्कर, इस बार इसको कैंडल मत मानिए, मार्कर मानिए, ठीक है। ये मार्कर है और मार्कर को हम एक ऐसे कमरे में रख दें जहाँ पे केवल एक ही सोर्स हो लाइट के आने की, लाइट के आने की सिर्फ एक ही सोर्स हो, एक ही बल्ब लगा हो, और इस मार्कर को हमने ऐसे पकड़ा है तो इसका भैया साहब शैडो तो बन रहा है, ठीक है। हम क्या स्ट्रेट लाइन ट्रेवल कर रहे हैं, तो ये स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा था तभी तो यहाँ से आया तो ऐसे चला गया, ठीक है। स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा था, तो अगर स्ट्रेट लाइन में ना करता तो ये ऐसे मुड़ के ऐसे तो पीछे से जा सकता था, ऐसे मुड़ के ऐसे, ठीक है। तो इसीलिए इसके डिफाइन करता है, ये शेडो बन रहा है तो इसके लिए ये डिफाइन करता है कि लाइट कौन से लाइन में ट्रेवल करती है, स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, ठीक है। अब कुछ टर्म आते हैं लाइट से संबंधित कि रेज क्या होता है, व्हाट इज रेज।
रे क्या होता है? देखिए ये मान लीजिए सोर्स है, ठीक है, किसी भी सोर्स के द्वारा ही तो लाइट आएगी, ये हमारा सोर्स है। तो यहाँ से जब कोई भी एक वेव, मतलब एक लाइन ऐसे स्ट्रेट लाइन में आती है, रेस को हम डिफाइन कैसे करते हैं, आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा कि रेस को क्या होता है, रेस जिसका हमें एक डिफिनिट पॉइंट पता है लेकिन एक अदर पॉइंट नहीं पता है कि वो अदर पॉइंट जाएगा कहाँ तक आखिरकार अंत में। तो एक डिफिनिट पॉइंट तो हमें पता है, सन का ही एग्जांपल ले लीजिए, सन का एग्जांपल लेंगे कि सन का डिफिनिट पॉइंट पता है कि हाँ सन से है, सन हमारा स्टार है, तो वहाँ से आ रहे हैं light, light आ रहा है, एक डिफिनिट पॉइंट तो पता है, लेकिन कहाँ तक लाइट जाएगी भैया हमें तो नहीं पता है, ठीक है। तो इसी तरह से रेज होता है, तो इसका डिफिनिट पॉइंट ये हो गया और ये इसको हम रेज बोलेंगे। ये एक स्ट्रेट लाइन, एक स्ट्रेट लाइन को लाइट के सोर्स से आने वाली एक स्ट्रेट लाइन को ही हम लोग रेज बोलते हैं, ठीक है। और अब आता है बीम, तो combination of rays is called beam. क्या? बीम। तो कॉम्बिनेशन ऑफ रेज, ये मान लीजिए हमारा डरावना सा सन है, ठीक है, डरावना नहीं हंस भी रहा है, तो ये आ रहा है, ये ऐसे पैरेलल फॉर्म में आ रहे हैं, पैरेलल में आएंगे तो बीम कहलाएंगे, और बेसिकली पैरेलल रहता है ये, उसको पैरेलल बीम भी बोल सकते हैं, बीम भी बोल सकते हैं। तो देखिए ये आ रहा है ऐसे, तो group of rays is define as beam. Beam को डिफाइन कैसे कर सकते हैं, group of rays, group of rays is define as beam. Rays का ग्रुप ही डिफाइन करता है बीम को, ठीक है, बीम, बी ई ए एम। अब एक यहाँ पे सवाल बनता है कि सर आपने एग्जाम्पल नहीं दिया लुमिनस एंड नॉन लुमिनस का। लुमिनस का एग्जाम्पल हम क्या ले सकते हैं? लुमिनस हमारा सन ही है सबसे बड़ा एग्जाम्पल, स्टार्स हैं सबसे बड़ा एग्जाम्पल। अब आप बोलेंगे कि सर मून भी तो होना चाहिए, मून के भी तो लाइट हमें दिखाई देती, तो नहीं, ऐसा नहीं है, मून की लाइट हमें दिखाई नहीं देती। मून जो कि होता है, ये सन जो होता है हमारा, ठीक है, ये हमारा सन है और फिर इसी से आता है तो मून पे रिफ्लेक्ट होके, ये मान लीजिए बीच में मून आ गया, यहाँ पे हम लोग हैं, तो मून पे रिफ्लेक्ट होके ये जब हमारे आंखों तक यहाँ तक लाइट आता है तब हमें दिखाई देता है कि हाँ, तो ये रिफ्लेक्ट होके आ रहा है, मतलब नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट में आएगा मून, और बाकी सन हमारा स्टार हो गए हैं। और C F L, C F L मतलब सी एफ एल बल्ब होता है, आपने देखा होगा जनरली आपके घरों में होता होगा, थोड़ा सा कांच का बना होता है लेकिन एल ई डी की तरह थोड़ा सा लगता है, उसको हम सी एफ एल बोलते हैं। इसका, इसका C F L, C F L का full form chlorofluorescent lamp, chlorofluorescent lamp, ठीक है, सी एफ एल का फुल फॉर्म। और एल ई डी का, एल ई डी, इसको आप जानते होंगे लाइट इमिटिंग डायोड, ठीक है, लाइट इमिटिंग डायोड, ठीक है, ये एल ई डी का फुल फॉर्म। एंड बल्ब भी हो गया, कैंडल्स हो गए, बहुत सारे एग्जाम्पल ये लुमिनस ऑब्जेक्ट के ये इतने एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। अब नॉन लुमिनस के, नॉन लुमिनस के every object, we can say that rather than luminous object, every object is defined as non-luminous object, just like this marker, just like this board, and just like me, Okay, and just like any other organism, ठीक है। जुगनू को छोड़ के, जुगनू आएगा इसमें, उसका इंग्लिश नहीं मालूम, जुगनू आएगा लुमिनस ऑब्जेक्ट में। तो ये हमारा यहाँ तक का डिफाइन हो गया। अब हम इसका जो टर्म बनता है क्लास टेंथ के पहला टॉपिक जो बनता है वो बनता है हमारा रिफ्लेक्शन। ये सब थे तो ये बेसिक टर्म, बेसिक टर्म को डिफाइन करने के बाद अब हमारा टर्म एक आता है जो कि हमारा मेन टॉपिक है, मेन टर्म है, वो है हमारा reflection of Light. अब ठीक है, अब हम पढ़ेंगे अपना topic reflection of light. R E F L E C T I O N O F L I G H T, reflection of light. Our next topic is reflection of light. अब देखिए भैया, Light तो आता तो है, यहाँ पे मान लीजिए सोर्स है कोई, ये हमारे सन चचा हैं, इस बार गुस्से में हैं, और भैया क्या हाल चाल, बढ़िया। तो ये हमारे सन है। अब ये जब अपना रेज यहाँ पे पास करते हैं तो इसका कोई ना कोई स्पीड होगा। मान लीजिए ये हमारा ये टॉर्च हो गया, ठीक है, ये टॉर्च हो गया, तो इसका भी तो कोई ना कोई स्पीड होगा, ठीक है। इसका भी जो Light निकल रहा है उसका कहने का मतलब है Light जो निकल रहा है उसका कोई ना कोई डेफिनेट स्पीड होगा। स्पीड क्या होगा, तो Light का जो स्पीड होगा थ्री इंटू टेन पे पावर एट मीटर पर सेकेंड, या इसी को कह सकते हैं थ्री इंटू टेन पे पावर, अ, फाइव किलोमीटर पर सेकेंड। सोचिए कितना बड़ा ये अमाउंट है। Light ट्रैवल करता है थ्री इंटू टेन पे पावर एट मीटर पर सेकेंड। आप जानते हो कि सर से, अ, सन से हमारे अर्थ तक Light आने में कितना मिनट लगता है, एट मिनट थर्टी सेकेंड अप्रॉक्स, ठीक है, अप्रॉक्स में एट मिनट थर्टी सेकेंड लगता है वहाँ से हमारे। तो देखिए ये इतना डिस्टेंस कितना ज़्यादा होगा। देखिए मून ही हमारे यहाँ से तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर है, तो सन का तो पता नहीं कितना होगा यार, बहुत बड़ा अमाउंट रहता है, याद नहीं रहता। तो ये इतने, इतने के स्पीड से Light हमारी ट्रैवल करती है। Light आती है थ्री इंटू टेन पे पावर एट मीटर पर सेकेंड। जो इसका दिया था, किसके द्वारा दिया गया था, सवाल ये बनता है कि इसका एग्जैक्ट वैल्यू, एग्जैक्ट वैल्यू दे, देने के लिए ना बहुत सारे साइंटिस्टों ने प्रयास किया था इसका। साइंटिस्ट मतलब ऐसे लोग जो कि रिसर्च करते हो। तो गैलीलियो ने सबसे पहले ट्राई किया था, बट वो दे नहीं पाए थे यार एग्जैक्ट वैल्यू। क्या बताएँ, इतना सारा जो हमारा फिजिक्स का टर्म बनता है ना गैलीलियो के द्वारा दिया गया था, पर बट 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 वो पूरा फुल से तरीके से दे नहीं पाते थे, इसीलिए वो थोड़ा सा लटक गए, पीछे रह गए। और न्यूटन साहब थोड़ा थोड़ा दे सकते थे, तो इसीलिए आगे बढ़ गए, लेकिन इसको उन्होंने नहीं दिया था। इसको दिया था फिजियान नामक साइंटिस्ट ने, F I Z I E A N, Fizeau नामक साइंटिस्ट ने, यन है भाई, फिजियान नामक साइंटिस्ट ने इसको दिया था लाइट के स्पीड को, ठीक है। फिजियान नामक साइंटिस्ट ने दिया था कि थ्री इंटू टेन पे पावर एट मीटर एग्जैक्ट वैल्यू दिया गया था। अब different different state of matter में या डिफरेंट डिफरेंट मीडियम में हमारा जो लाइट का स्पीड है वो वेरी करता है। अब वेरी मतलब अलग-अलग होता है। तो जैसे वैक्यूम में मान लीजिए, तो ये वैक्यूम में दिया गया थ्री इंटू टेन पे power eight metre per second. Vacuum मतलब जहाँ पे एयर की उपस्थिति ना हो, एयर की उपस्थिति जहाँ पे ना हो उसको वैक्यूम बोलते हैं, ठीक है, वैक्यूम उसको बोलते हैं। यहाँ थ्री इंटू टेन पे power eight metre per second vacuum में है, इन वैक्यूम, इन वैक्यूम, ठीक है, वैक्यूम में हमारी ये है। अब देखते हैं, अब एयर में भी तो होगा, तो वैक्यूम और एयर थोड़ा थोड़ा सिमिलर रहते हैं। एयर में क्या रहता है, कुछ पार्टिकल्स आ जाते हैं, वहाँ पे पार्टिकल्स भी नहीं रहते तो थोड़ा सा वैल्यू डिफर कर जाता है, इसीलिए तो zero point two nine nine something बनता है, जिसको हम लोग अप्रॉक्स में मान लेते हैं थ्री इंटू टेन पे पावर एट मीटर पर सेकेंड ही। और फिर अदर अदर में जैसे सॉलिड स्टेट आएगा तो स्पीड थोड़ा सा और कम हो जाएगा, लिक्विड स्टेट आएगा मतलब सॉलिड और ही कम, बहुत ज़्यादा कम, और लिक्विड स्टेट आएगा तो थोड़ा सा इससे का, तो जैसा जैसा रहेगा, जैसे वाटर और ऑयल के कंपैरिजन में हम देखें तो उसकी डेंसिटी पे निर्भर करता है स्टेट ऑफ, सॉरी ये इस फ्लाइट, ठीक है, तो ये डिफर करता है। लेकिन आपको ये जानना चाहिए कि एयर में भी और वैक्यूम में दोनों में सेम होता है स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है। अब हमारा टॉपिक बनता है reflection of light. तो reflection of light ऐसे समझिए, कोई ऑब्जेक्ट है यहाँ से आ रहा है, यहाँ भी कोई ऑब्जेक्ट है, ये सोर्स है, यहाँ से सोर्स से लाइट आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, तो ये हमारे तक रिफ्लेक्ट होके, ये हमारे तक रिफ्लेक्ट होके तब आती है लाइट हमारे आँखों तक, तब हमें ये ऑब्जेक्ट दिखाई देता है, ठीक है। तो इसी परिघटना को हम लोग क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्शन। अब रिफ्लेक्शन में देखिए होता क्या है, रिफ्लेक्शन में bouncing back of light in same medium is known as reflection. Reflection bouncing back of light, मतलब यहाँ पे आई ऐसे और ऐसे बाउंसिंग उसी में बैक हो गई, इसी को, इसी को हम क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्शन बोलेंगे, ठीक है। अब रिफ्लेक्शन के ला दिए गए हैं, ला मतलब कानून, नियम दिए गए हैं, ला दिए गए हैं, कितने नियम दिए गए हैं, दो नियम दिए गए हैं रिफ्लेक्शन के, जिसको हम बोलते हैं law of reflection. Law of reflection में पहला पहला क्या आता है, law of reflection. Reflection में पहला आता है, थोड़ा सा फिगर बना लेते तब समझते हैं। तो ये हमारा है, एक प्लेन और स्मूथ सरफेस वाला ऑब्जेक्ट, प्लेन और स्मूथ सरफेस, प्लेन मतलब सीधा समतल हो और फिर स्मूथ मतलब बहुत चिकना हो, ठीक है, इस प्लेन और स्मूथ सरफेस। अब किसी सोर्स से लाइट आ रही है, लाइट आ रही है, तो ये जो आने वाली लाइट है, आने वाले आ रहे हैं, ठीक है, आने वाली लाइट है, इसको हम बोलते हैं इंसिडेंट रे, रे ही तो आ रहा है, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं इंसिडेंट रे, गाली वाला रे नहीं, इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे, ठीक है, ये हमारा कहलाएगा इंसिडेंट रे जो कि आ रहा है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन में आएगा, थोड़ा सा तिरछा बनाया जाते हैं। और फिर ये ए ऐसे उसी में ही रिफ्लेक्शन घटना को कैसे डिफाइन करते हैं, bouncing back of same medium, मतलब ये इसके आर पार तो जाएगा नहीं, ये दूसरा मीडियम हो जा रहा है भैया, ये एयर से मान लीजिए आ रहा है, ये ऑब्जेक्ट सॉलिड हो जा रहा है, तो उस मीडियम में तो जाएगा नहीं, ठीक है, तो उसी मीडियम में ये बैक हो जाएगा, तो ये कहलाएगा हमारा reflected रे। कौन सा रे? Reflected ray. और ये जो हमारा, ये जो हमारा ये पॉइंट बन रहा है, इस पॉइंट को हम लोग बोलेंगे point of incidence, point of incidence, ठीक है, इसको हम लोग बोलेंगे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। अब इसी पॉइंट ऑफ इंसिडेंस से एक नॉर, एक परपेंडिकुलर लाइन को अगर हम खींच दें, इमेजिनरी परपेंडिकुलर लाइन को हम ड्रा कर दें, इसी से हम इमेजिनरी मतलब परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री का जो भाई साहब एंगल बनाते हो उन्हें हम परपेंडिकुलर बोलते हैं। तो इन भैया को खींचा गया, इनका नाम क्या रखा गया है, नॉर्मल। ये नॉर्मल लाइन है जिसको इमेजिनरी लाइन बोलते हैं, इन दोनों के बीच खींचा गया। तो ये देखिए एंगल में डिवाइड हो गया, एक एंगल इधर एक एंगल इधर, इसको एंगल आई से डिनोट करते हैं, angle of incidence, angle of incidence, इसको एंगल आर से डिनोट करते हैं, angle of reflection, angle of reflection, angle of incidence, ठीक है। अब देखिए, अब ये इतना हमारा टॉपिक हो गया। अब पहला लॉ क्या बोलता है, इसमें और भी चीज़ों को हम डिफाइन कर सकते हैं, और भी चीज़ों को मतलब आप सोच रहे होंगे कि भैया इधर भी तो एक एंगल बन रहा है, तो इस एंगल को क्या बोलेंगे, तो इस एंगल को हम बोलते हैं एंगल जी से डिनोट किया जाता है, जिसको हम ग्लैंसिंग एंगल बोलते हैं, ग्लैंसिंग एंगल, ये ब्रैकेट में है ग्लैंसिंग एंगल, महेंद्र सिंह एंगल नहीं, ग्लैंसिंग एंगल, ग्लैंसिंग एंगल, ठीक है। इसको हम बोलते हैं किससे, सरफेस से, ठीक है। इस सरफेस से इस जो इंसिडेंट रे के बीच में बनने वाला एंगल है उसको डिफाइन करेंगे ग्लेंसिंग एंगल से, ठीक है। तो इसके अपोजिट जस्ट ये भी बन रहा होगा, तो इसको भी हम एंगल जी डैश से हम इंडिकेट कर देते हैं, जी डैश मतलब ग्लेंसिंग एंगल पे डैश होगा, इसको भी हम ग्लेंसिंग एंगल बोल सकते हैं, जस्ट इसके अपोजिट होगा। और फिर ठीक है, अब इसके द्वारा आता है नियम, एक और यहाँ पे एंगल बन रहा होगा। अगर सोच लीजिए कि ये ऐसे सीधा चला जाता है, ये जो रे है ऐसे सीधा चला जाता, तो ये इतना और इतने के बीच में एक एंगल बन रहा है कि नहीं, इसमें क्वेश्चंस बनते हैं। तो इतना और इतने के बीच में एक एंगल बन रहा है जिसको एंगल डी से डिनोट किया जाता है, एंगल डी से, एंगल ऑफ डेविएशन, जिसको क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन। इसको क्या, एंगल ऑफ ग्लेंसिंग एंगल, इसको एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है, एंगल ऑफ डेविएशन, इसको ग्लेंसिंग एंगल, ठीक है। ये इतना हो गया। अब पार्ट अब देख लेते हैं हमारा लॉ क्या बोलता है, law of reflection. Law of reflection पहला लॉ क्या है, पहला लॉ हमारा ये कहता है कि ये जो हमारा इंसिडेंट रे है और ये जो हमारा reflected रे है और ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे खींचा गया नॉर्मल, तीनों एक ही सरफेस पे लाई करेंगे, तीनों एक ही सरफेस पे लाई करेंगे। Incident ray, reflected ray, point of incidence पे खींचा गया नॉर्मल, तीनों एक ही सरफेस पे लाई करेंगे, जो कि कर भी रहे हैं। तो ये हमारा पहला मतलब है लॉ, जो कि हर केस में फॉलो होता है, हर केस में फॉलो होगा कि ये तीनों एक ही सरफेस पे लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं इंसिडेंट रे, reflected रे और point of point of incidence पे नॉर्मल, तीनों एक ही एक ही सरफेस पे लाई करेंगे। दूसरा लॉ क्या कहता है, दूसरा लॉ ये कहता है कि भैया जिस एंगल से ये आया था उसी एंगल से चला जाएगा, नॉर्मल से अगर हम नॉर्मल ड्रा करके इधर की और इधर की बात करें तो, तो इससे क्या होगा, angle I is equal to angle R, angle I is equal to angle R, मतलब जिस एंगल से ये आ रहा था उसी एंगल से ये चला भी जाएगा हर केस में, एवरी केस में। अब यहाँ पे रिफ्लेक्शन के टाइप भी तो होते होंगे, अगर ये सरफेस इधर उधर कर दिया गया तो स्मूथ ना रहा सरफेस, तो अगर इसको इरेगुलर सरफेस कर दिया गया हो तो, तो इसके लिए होता है रिफ्लेक्शन के टू टाइप्स, जिसको हम डिफाइन कर सकते हैं, एक regular reflection, regular reflection and irregular और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। इसको हम बोलते हैं, एक नाम और दे सकते हैं स्पेकुलर रिफ्लेक्शन, स्पेकुलर रिफ्लेक्शन, इसको इरेगुलर रिफ्लेक्शन, ठीक है, और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। ये नाम, नाम है, नाम, नाम है, नाम, ठीक है, ये नाम है, अलग अलग नाम है, रेगुलर और इरेगुलर याद रखिए। रेगुलर रिफ्लेक्शन मतलब जिसकी सरफेस प्लेन हो, सरफेस प्लेन हो, ठीक है, जिसकी सरफेस प्लेन हो उसी पे ये, मतलब उसी पे ये हमारा ये केस जो है law of reflection ये फॉलो होगा, ठीक है। रेगुलर सरफेस वाले रेगुलर रिफ्लेक्शन जहाँ पे शो होगा वहाँ पे। अब इरेगुलर, यहाँ पे सरफेस देख लीजिए, यहाँ पे सरफेस प्लेन है, स्मूथ भी है। अब इरेगुलर हमारा आता है नेक्स्ट टॉपिक। इरेगुलर क्या है, इरेगुलर रिफ्लेक्शन। इरेगुलर रिफ्लेक्शन मतलब जहाँ पे, जहाँ की सरफेस इरेगुलर हो, स्मूथ ना हो। इरेगुलर मतलब एक ही तरह का ना हो, अलग-अलग हो, मतलब सरफेस का height and altitude and define कर सकते हैं अदर तरीके से। तो इसका ये मतलब इरेगुलर तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया है, डिज़ाइन नहीं किया गया। कुछ ऑब्जेक्ट्स होते हैं ना, अगर यहाँ से यहाँ की बात करें तो ये देखिए इरेगुलर तरीके से ये बनाया गया, और इतना की बात करें तो ये रेगुलर तरीके से बनाया गया है, तो उसी हम डिफाइन कर सकते हैं। तो इरेगुलर तरीके से मान लीजिए इस रेगुलर वाले पे आ रहे हैं कोई लाइट, ये लाइट आ रहे हैं, लाइट तो एक, एक आएगा नहीं, ढेर सारे आएँगे। तो ये जो ढेर सारे वाले आ रहे हैं, ये जिस एंगल से आएँगे उसी एंगल से ऐसे निकल जाएँगे, उसी एंगल से निकल जाएँगे, मतलब पैरेलल आ रहे थे तो पैरेलल ही निकल जाएँगे। लेकिन ये जो हमारा है इरेगुलर वाला कंडीशन, तो इरेगुलर वाले कंडीशन में पैरेलल तो आएँगी रेस, पैरेलल तो ही आएँगी, लेकिन ये पैरेलल जा नहीं पाएँगी। कहेंगे भैया तुम आओगे तो, लेकिन जा नहीं पाओगे हमसे बचकर, ठीक है। ये आएगा तो ये इसका रिफ्लेक्शन इधर होगा, ये आएगा तो इसका रिफ्लेक्शन इधर होगा, और ये आएगा तो इसका रिफ्लेक्शन इधर होगा, मतलब ये इसका रिफ्लेक्शन इधर, इसका रिफ्लेक्शन इधर, इसका रिफ्लेक्शन इधर, मतलब पता नहीं कहाँ जा रहे हैं। आ तो रहे थे एक ही साथ, लेकिन बिछड़ गए बेचारे, कहाँ नहीं कहाँ, पता नहीं कहाँ कहाँ चले गए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा रिफ्लेक्शन में रेगुलर रिफ्लेक्शन और स्पेकुलर रिफ्लेक्शन, इरेगुलर रिफ्लेक्शन और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन, ठीक है। ये दूसरा लाभ भी हमारा यहाँ पे होता है ख़त्म, ठीक है। और एक चीज़ और मैंने बताया था क्या लाइट डुअल नेचर शो करता है, तो इस डुअल नेचर को मॉडर्न फिजिक्स में क्या बोला जाता है, क्वांटम थ्योरी, ठीक है, quantum theory of light. Dual nature को, हमारे लाइट के नेचर को क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट बोलते हैं। अभी याद आया तो मैंने बता दिया। तो फिर ये यहाँ तक हो गया हमारा ख़त्म। अब यहाँ पे भैया ग्लैंसिंग एंगल और डेवी एंगल ऑफ डेविएशन बनता है, तो इनके बीच में कुछ ना कुछ तो रिलेशन बता के ही जाएँगे, कुछ नया है तो कुछ बता के ही जाएँगे। तो ये glancing angle, angle of deviation, इनके बीच में रिलेशन क्या बन सकता है, तो इनके बीच में कोई रिलेशन तो है, कोई नाता तो है, तो देखते हैं इनके बीच में क्या रिलेशन है, ठीक है। Relation between angle G and angle D, angle G और एंगल डी के, अ, बीच में क्या, ठीक है, क्या है इनके बीच में रिलेशन। तो इनके बीच में रिलेशन क्या बनेगा कि जो ये हमारा एंगल जी है, ठीक है, एंगल जी ये आधा होगा किसके, एंगल ऑफ डेविएशन के, मतलब ये जो हमारा एंगल ऑफ डेविएशन है ये हमारे ग्लैंसिंग एंगल के दुगना होगा। तो angle G is equal to two angle डी, ठीक है। अब कैसे होगा दुगना, और फिर इसको हम डिफाइन कर सकते हैं किस तरीके से कि ये जो हमारा ये सरफेस है उनके बीच में रिलेशन क्या है, angle G is equal to two angle D, ठीक है। अब देखते हैं कैसे। तो ये देखिए ये जो हमारा लाइन बन रहा है ये स्ट्रेट लाइन बन रहा है, ठीक है। तो ये स्ट्रेट लाइन पे लीनियर पेयर में आपने पढ़ा होगा कि लीनियर पेयर पे पाए जाने वाले लाई करने वाले सभी एंगल का सम 180 डिग्री होता है। तो हम लिख लेंगे कि angle D plus angle I plus angle, angle R, angle I angle R angle D. ये जी को यहाँ से आप हटा दीजिए अभी कुछ देर के लिए, ये जी वाला इस, इसको हम मान के अभी चल रहे हैं। तो इस एंगल आई दूसरे ला के अनुसार एंगल आई और एंगल आर दोनों ही क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं, इसीलिए हम इसको टू एंगल आई मान सकते हैं। तो एंगल डी यहाँ बराबर 180, यहाँ पे रीजन लिख देंगे लीनियर पेयर, लीनियर पेयर, ठीक है। यहाँ पे लीनियर पेयर हो गया। अब एंगल डी बराबर क्या निकल सकता है, ये angle D plus two angle I is equal to 180 degree, ठीक है। तो angle D is equal to हो जाएगा 180 माइनस टू एंगल आई। ये हमारा पहला इक्वेशन जो है वो बनके तैयार हो गया है, ठीक है। ये हमारा पहला इक्वेशन बनके तैयार हो गया। अब दूसरा देखिए क्या बन रहा है। तो दूसरा यहाँ पे हम एंगल आई की जो वैल्यू है इसको हम थोड़ा सा निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो इतना पूरा एंगल है, ये पूरा एंगल ये 90 का बन रहा है, क्योंकि ये परपेंडिकुलर ही तो आ रहा था इस सरफेस पे, तो ये 90 का एंगल बना रहा है, मतलब कि 90 इज इक्वल टू होगा angle G plus angle I, क्योंकि ये नॉर्मल है, परपेंडिकुलर आ रहा था, ठीक है। तो यहाँ से एंगल जी की वैल्यू, एंगल, एंगल आई की वैल्यू क्या निकलेगी, तो angle I is equal to 90 minus angle G. तो ये हमारा सेकंड इक्वेशन हो गया, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन हो गया, ठीक है। तो अब फर्स्ट इक्वेशन में हम एंगल आई की वैल्यू रखेंगे। फर्स्ट इक्वेशन में एंगल आई की वैल्यू रखने पर put the value of angle I in equation second, equation second में रखने पर एंगल इसकी वैल्यू, तो एंगल आई की तो 180 माइनस यहाँ पे 2 रहेगा और फिर यहाँ 90 एंगल आई की वैल्यू रख रहे हैं 90 माइनस एंगल जी, ठीक है, एंगल जी है। अब यहाँ पे देखिए angle D is equal to 180 minus plus minus ninety two जा 180 माइनस Two sorry minus minus plus plus two angle G, ये प्लस में है, ये माइनस में है, सॉरी ये प्लस में है, ये माइनस में है, दोनों कट गए। अब यहाँ पे angle D is equal to आ गया टू एंगल जी, मतलब जो कि हमारा ये था, ये जो स्टेटमेंट था ये प्रूव हो गया, ठीक है, ये प्रूव हो गया। यहाँ से एंगल आई के मान निकाल लिए, यहाँ से एंगल डी की लीनियर पेयर के द्वारा निकालने पर यहाँ पे एंगल आई की वैल्यू हमने यहाँ से पुट कर दी और फिर यहाँ से आ गया angle of deviation is equal होता है टू एंगल जी के, मतलब एंगल ऑफ, ठीक है, एंगल ऑफ डेविएशन, सॉरी यार इधर गलत लिख दिया मैंने, एंगल डी इक्वल होता है टू एंगल जी के। यहाँ स्टेटमेंट से जब निकला तब यार मुझे समझ में आया। यहाँ पे angle D, angle of deviation equal होगा टू एंगल जी के, टू एंगल जी के, मतलब अगर एंगल जी ये है, एंगल जी ये भी होगा, एंगल जी ये भी होगा, मतलब ये इतना एंगल इस इतने एंगल के बराबर होगा और इस इतने एंगल के बराबर होगा, मतलब दुगना होगा, ये इसका दुगना इतना, इसका दुगना इतना, ठीक है। ये हमारा स्टेटमेंट में था, ये प्रूफ हो गया है। अब यहाँ पे पूरा रिफ्लेक्शन का जो पूरा कंप्लीट टॉपिक था वो ख़त्म होता है। इसके आगे का टॉपिक बनता है इमेज फॉर्मेशन, मिरर बनता है इसके आगे का टॉपिक, तो उसको हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन आज के लिए इतना काफ़ी है और आपको इतना रिवाइज करके रखना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।